Channel Ki Vacancy. हमें पढ़े लिखे पत्रकार नहीं चाहिए। आपको चीखना आता है, चिल्लाना आता है? क्या आप बिना रुके अटके पाँच से दस मिनट लगातार ऊंची आवाज़ में चिल्लाते हुए बोल सकते हैं? अगर आपको गाली निकालनी आती है और आप गाली गलोच इस तरह से करें कि सामने वाले को गुस्सा आ जाए और वह फर्नीचर तोड़ने पर मजबूर हो जाए। मेहमान को शर्मिंदा करना आता हो। आपका दिमाग इस तरह की सोच रखता हो कि कैसे हमारे देश को आसपास के देश नुकसान पहुंचा रहे हैं और आपने स्टूडियो में बैठकर उनको अटैक करना है। अटैक ऐसा होना चाहिए कि अगले दिन पूरे मीडिया में आपकी चर्चा हो। मेहमान को किस तरह बेइज्जत करना है आपके बाएं हाथ का खेल होना चाहिए। अगर आप उनको मजबूर कर दें कि वो आप पर हाथ उठा दे या आपको किसी नई गाली से बुलाना शुरू कर दे तो आपकी जल्दी ही प्रमोशन भी हो सकती है। आपकी तनख्वाह महीने में कितनी सफलतापूर्वक आपने गाली गलौज की उस पर निर्भर करेगा। आपको बहुत ही जल्द अपने अनपढ़ होने का सबूत देना होगा, जिससे आप अखबारों व यूट्यूब के अन्य प्रोग्राम में चर्चा में आए। मर्यादा में रहते हुए गाली गलौज करना आना चाहिए। आपका धर्म दूसरों के धर्म को नीचा दिखाना। जैसे ही दो अलग धर्म के लोग दिखें उनको लड़ने के लिए उकसाना। खबरों को इस तरह से फर्जी बनाना कि हर कोई उस पर यकीन कर ले। अगर आपकी फर्जी खबर की चर्चा नेशनल लेवल पर होती है तो आपको इंसेंटिव भी मिलेगा। जितनी ज़्यादा फेक न्यूज़ बना सकेंगे उतने पर्क्स और ओहदों में बढ़ोतरी होने के चांसेस होंगे। हर खबर में फेक न्यूज़ ढूंढने की जिज्ञासा व निपुणता अनिवार्य है।
दोस्तों, आपको ये कैसा लगा? कमेंट करना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, प्लस बेल आइकन को दबाएं।